Hello everybody, मेरा नाम है उरूज और मैं हूँ हग पेबरिजिस की तरफ से आज मैं आपको बताऊंगी तीन तरीके जिससे आपका कॉंस्टिपेशन घर पे वैठे वैठे अराम से सुलत सकता है अब पहले तरीके पे आते हैं पहले तरीके में आपको क्या करना है आपको अपने गट मसल्स को थोड़ी सी कसरत देनी है यह बहुत आसान तरीका है या आप अपने घर में रहे के भी कर सकते हैं आपको क्या करना है आपको एक फ्लाट सर्फिस ढूनना है जहां पे आप लेट सकें एक योगा मैट बिचाएं आप ये योगा मैट पे भी कर सकते हैं या आप ये अपने बेड पे भी रह के कर सकते हैं इसमें आपको क्या करना है? आपको सीधा लेटना है अब जब आप ये दो से तीन बार कर चुके हैं आपको फिर ये दुबारा करना है जादा फोर्स के साथ करना है जादा ताकत के साथ करना है और जब आप ये सेकंड बार कर रहे हैं इसमें आपको क्या करना है आपको सांस बाहर छोड़नी है और आपको अपना सर अपने अगर आपको प्रेशर महसूस होता है तो आप वाश्रूम जाएं और आपका कॉंस्टिपेशिन असानी से सुलच चुका है अगर आपने एक्सरसाइस कर ली है आपको प्रेशर नहीं आता है तो इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है तो अब हम आएंगे दूसरे तरीके इसमें हमें क्या करना है जब आप एक्सरसाइस कर लें एक बड़ा सा ग्लास लेना है पानी का आपको ये गरम पानी का ग्लास बैठे बैठे पीना है अराम से पीचे कोई जलबाजी नहीं है इसमें जब आप पानी का ग्लास पी लें तब आपको 300 से 500 स्टेप्स चलने है इ अगर आपको प्रेशर महसूस होता है तो आप वाश्रूम जाएं और आपका कॉंस्टिपेशिन इन दो तरीकों से असानी से सुलग चुका है अगर आपको प्रेशर नहीं आता है अब आपको क्या करना है आपको अपने गट को थोड़ी और कसरत देनी है तो आपका गट कहा ह आपकी नाबी से एक इंच दूरी पे आपका गट होगा आपको क्या करना है आपको अपने गट को दाएं हाथ की तरफ से बाएं हाथ तक clockwise गोल तरीके से मसाज करना है जब आप ये कर रहे होंगे आपको अपने पेट के आसपास एक गांट महसूस होगी जब आपको ये गा बहुत ही अराम से उसको मसाज करना है दाएं से बाएं जब आप ये थोड़ी वक्त तक करेंगे आपको प्रेशर महसूस होगा और आप वाश्रूम जा सकते हैं अगर इसके बाद भी आपको प्रेशर नहीं महसूस होता है तो हम आते हैं अपने तीसरे तरीके पे तीसरे त इस तूल से क्या होता है कि जो आपके घुटने है वो आपके पेट के लेवल पे आने चाहिए अगर आपके पास टूल नहीं है तो आप एक बकेट को उल्टा करके भी अपने पैर उस पे रख सकते हैं यह इसलिए है क्योंकि रिसर्च हमें बताती है जब आप इस तरीके से ब कोशश करें आप इस तरीके को अपनाए और आप दीखेगा कि आपके कॉंस्टिपेशन में काफी ज्यादा फरक है अब मैंने आपको बता दिये हैं तीन अलग तरीके जो आपके कॉंस्टिपेशन को घर पे बैठे-बैठे सुलझा सकते हैं आप इन तरीकों को अपनाए औ और हमें बताएं आपके लिए कौंसा तरीका काम आया